नमस्कार दोस्तों, थिंक इसमें आप सभी का स्वागत है। आज हम घटना चक्र दृष्टि करेंटअफेयर्स 2023 पर चर्चा कर रहे हैं। इसमें हम एक साल के करेंटअफेयर्स देखेंगे, साथ ही साथ UPSC, UPPCS, MPPSC और अन्य स्टेट पीसीएस एग्जामिनेशन की तैयारी के लिए क्वेश्चंस को देखेंगे। चलिए चर्चा की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले देखते हैं राष्ट्रीय परिदृश्य को करेंटअफेयर्स में। देश की राजनीतिक, सामाजिक, धार्मिक, शैक्षणिक घटनाओं एवं विभिन्न मंत्रालयों की घटनाओं पर नजर डालेंगे। सबसे पहला टॉपिक है आम आदमी पार्टी को राष्ट्रीय दल का दर्जा मिल गया है। चुनाव चिन्ह आरक्षण एवं आवंटन आदेश उन्नीस सौ अड़सठ, election symbols reservation and allotment order 1968 के तहत राष्ट्रीय दलों के रूप में मान्यता प्राप्त करने हेतु निर्धारित मानदंड इस प्रकार है। लोकसभा या विधानसभा के किसी आम चुनाव में उस राजनीतिक दल को न्यूनतम किन्हीं चार राज्यों में से प्रत्येक राज्य में कुल वैध मतों के न्यूनतम छः प्रतिशत मत प्राप्त हुए हों। तो वैध मतों के कितने? न्यूनतम छः प्रतिशत मत, और उसने लोकसभा की न्यूनतम चार सीटें जीती हो। तो ये पहली हो गई। दूसरी है लोकसभा के पिछले आम चुनाव में जो उसके पहले हुए होंगे, उस दल ने कुल सीटों की न्यूनतम दो प्रतिशत सीटों पर विजय प्राप्त की हो और उस सदन में न्यूनतम तीन राज्यों में से दल के प्रत्याशी निर्वाचित हुए हों। तीसरी मान्यता क्या है? उस राजनीतिक दल को चार या अधिक राज्यों में राज्य स्तरीय यानी स्टेट पार्टी राज्य स्तरीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त हो। तो ये तीन शर्तें हुई। उपयुक्त तीन शर्तों में से किसी एक शर्त को भी पूरा करने पर एक राजनीतिक दल राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त करने के योग्य होगा। स्मरणीय तथ्य देख लेते जो इससे रिलेटेड ही है। 10 अप्रैल 2023 को भारतीय निर्वाचन आयोग ने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के नेतृत्व वाली पार्टी आम आदमी पार्टी, जिसको हम आप कहते हैं, को राष्ट्रीय दल नेशनल पार्टी का तमगा दे दिया है और दर्जा प्रदान कर दिया है। जबकि अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस, जिसको हम ए I T M C कहते हैं, ममता बनर्जी की पार्टी, भारतीय communist party C P I, communist party of India, ये मार्क्सिस्ट भी एक, वो अलग है, वो अभी भी नेशनल पार्टी है। और तीसरी है राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी एनसीपी की, ये शरद पवार की party NCP, nationalist Congress party से राष्ट्रीय दल का दर्जा वापस ले लिया गया है, विड्रॉ कर लिया गया है। इस प्रकार वर्तमान में देश में कुल राष्ट्रीय दलों की संख्या कितनी हो गई? छः हो गई है। हाल ही में संपन्न गुजरात विधानसभा चुनाव 2022 में आम आदमी पार्टी के प्रदर्शन की समीक्षा से यह स्पष्ट होता है कि इस पार्टी के प्रत्याशियों ने उक्त चुनाव में कुल वैध मतों, वैलिड वोट्स के बारह दशमलव नौ दो प्रतिशत मत प्राप्त किए हैं। इसके अतिरिक्त गुजरात विधानसभा की कुल एक सौ बयासी सीटों में से आम आदमी पार्टी को पाँच सीटें जीतने में सफलता मिली है।
इस प्रकार आम आदमी पार्टी ने गुजरात में राज्य स्तरीय दल स्टेट पार्टी के रूप में मान्यता प्राप्त करने हेतु निर्धारित मानदंडों को पूरा कर लिया है। उल्लेखनीय कि आम आदमी पार्टी को पंजाब, गोवा और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र Delhi, NCT of Delhi, national capital territory of Delhi में पहले से ही राज्य स्तरीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त है। इस प्रकार आम आदमी पार्टी को कुल चार राज्यों में राज्य स्तरीय दल का दर्जा प्राप्त हो गया है। ज्ञातव्य है कि चुनाव चिन्ह आरक्षण व आवंटन आदेश उन्नीस सौ अड़सठ के तहत राज्य यानी स्टेट के अंतर्गत राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली भी शामिल है। उल्लेखनीय कि आम आदमी पार्टी का चुनाव चिन्ह झाड़ू यानी ब्रूम है। राष्ट्रीय दलों की वर्तमान संख्या छः है। देख लेते हैं कौन कौन से। आईएनसी है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, बीजेपी है, भारतीय जनता पार्टी, बीएसपी है, बहुजन समाज पार्टी, सीपीआईएम है, मार्क्सवादी है ये, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी, एनपीपी है, नेशनल पीपल्स पार्टी और आप है आम आदमी पार्टी।